बुधवार को खेले गए भारत और पाकिस्तान के मैच में भारतीय टीम को एक झटका लगा है। टीम के आॅलराउंडर खिलाड़ी हार्दिक पांड्या इस मैच में चोटिल हो गए हैं। हार्दिक पांड्या जब इस मैच में गेंदबाजी कर रहे थे, तब उनकी पीठ के नीचे के हिस्से में चोट लग गई थी। चोट इतनी गंभीर थी कि पांड्या वही मैदान पर गिर पड़े थे। बाद में पांड्या को स्ट्रेचर की मदद से मैदान से बाहर ले जाया गया था। गौरतलब है कि जब हार्दिक पांड्या के चोट लगी थी, तब पाकिस्तानी बल्लेबाज बाबर आजम ने खेल भावना का प्रदर्शन दिखाते हुए हार्दिक पांड्या के पास पहुंचे और उनके हालचाल जाने, परंतु चोट गहरी होने के कारण वे खड़े भी नहीं हो पाए। दरअसल इसके बाद पांड्या न तो बालिंग करने आए। पांड्या की चोट को देखते हुए कहा जा सकता है कि उनको पूरे टूर्नामेंट से बाहर किया जा सकता है, लेकिन अभी इस बारे में बीसीसीआई ने कोई जानकारी नहीं दी है। बता दें कि टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी पाकिस्तान की शुरुआत बेहद ही खराब रही थी। पाक के ओपनर बल्लेबाज इमाम उल हक दो रन बनाकर जबकि फखर जमान जीरो पर आउट हो गए। लेकिन इसके बाद पाकिस्तान ने कुल स्कोर एक रन का बनाया था। इस बेहद ही छोटे स्कोर का पीछा करने उतरी टीम इंडिया ने 29 ओवर में दो विकेट के नुकसान पर लक्ष्य को प्राप्त कर लिया था। भारत की तरफ से रोहित शर्मा ने अर्धशतकीय पारी खेली थी, वहीं शिखर धवन, अंबाती रायडू और जाघव ने शानदार पारी खेली।